नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारे पास ऐसी टॉप टेन क्रीम हैं जो कि लोग अपनी सुंदरता को बढ़ाने के लिए उपयोग करते हैं, अपने एक्ने पिंपल्स की समस्या को ठीक करने के लिए उपयोग करते हैं, अपने चेहरे के जो निशान हैं उनको मिटाने के लिए उपयोग करते हैं। लेकिन दोस्तों इन क्रीम्स की आप काली सच्चाई नहीं जानते हैं। जैसे कि हमारे पास रखी है दोस्तों Betnovate N, N face cream, clinsol gel, Aziderm 10% cream, melamet cream, इसके अलावा ग्लो एंड लवली क्रीम। साथ ही साथ दोस्तों हमारे पास आईजीकॉन ब्यूटी है, skinlite cream है, betnovate c cream है और हमारे पास है दोस्तों जो है elosone ht cream. इन क्रीम के आप सच्चाई नहीं जानते हैं जो कि काली सच्चाई है। आज के इस वीडियो में बताएंगे आपको कब कौन सी क्रीम यूज करनी है और क्यों नहीं यूज करना है, ठीक है, वो भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आपको बताते हैं सबसे ज्यादा बिकने वाली जो ये क्रीम है दोस्तों, आप लोग इसको देखेंगे तो ये है दोस्तों betnovate n cream, ठीक है। सबसे पहले तो किसी भी क्रीम का आपको फॉर्मूला देखना है, ठीक है। अब इस क्रीम के अंदर आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं मैं वो बता देता हूं। ये है दोस्तों बीटामेथासोन, इसके अलावा इसके अंदर नियोमाइसिन पड़ा हुआ है। अब आप लोग आ, सोच सकते हैं कि जो बीटामेथासोन है ये बेसिकली क्या है दोस्तों, एक स्टेरॉइडल मेडिसिन है, ठीक है, जो कि आपकी स्किन को पतला करने का काम करती है। इसके अलावा इसके अंदर नियोमाइसिन है जो कि एंटीबायोटिक मेडिसिन है, जो कि आपके एक्ने पिंपल्स की समस्या को ठीक करने का काम करती है। तो मैं अगर बात करूं इस क्रीम के बारे में तो 25 ग्राम की ये ट्यूब है जो कि आपको मेडिकल स्टोर पे दोस्तों अभी मैं दिखाता हूं कितने की पड़ती है। साठ रुपए एमआरपी है। ये क्रीम आपको जो है पचपन रुपए तक देखने को मिल जाती है। अब इस क्रीम के अगर बारे में बात करें कब यूज करना है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिन लोगों की स्किन ऑलरेडी नॉर्मल है उनकी स्किन में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं है। वैसे ये दोस्तों ब्यूटी क्रीम नहीं है, ये मेडिकेटेड क्रीम है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी है। अगर आपके चेहरे में ऐसी कोई समस्या नहीं है तो वहाँ पर ये क्रीम यूज़ ना करें। चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने के लिए इसका यूज़ बिल्कुल भी ना करें। डॉक्टर की रिकमेंडेशन के हिसाब से आप इसका यूज़ हमेशा करें, अपने आप से ला करके कभी भी इस क्रीम का यूज़ ना करें, ठीक है, वरना आपकी स्किन पतली हो जाएगी, उसके बाद में एक्ने पिंपल्स की समस्या बहुत ज़्यादा आपके जो है होने लगेगी, जिसको आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो ये हो गई हमारी जो है betnovate n cream, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों दूसरे नंबर पे जो हमारी आती है, सबसे पॉपुलर है दोस्तों, वो है n face cream. इसके भी दीवाने बहुत लोग हैं, कई लड़कियां इसकी दीवानी हैं n face cream की। तो n face cream के बारे में मैं आपको बता दूं, इसके अंदर सबसे पहले आप देखेंगे हाइड्रोक्विनोन पड़ा हुआ है, ट्रेटिनोइन है एंड मोमेटासोन फ्यूरोएट है, ठीक है। और बात करें तो ये n face cream है, 15 ग्राम की पैकेजिंग है, इसका एमआरपी बहुत ज़्यादा हाई फाई रहता है, एक सौ पचहत्तर रुपये एमआरपी है, लेकिन मेडिकल स्टोर पे साठ सत्तर रुपये की ये आपको मिल जाती है। अब अगर मैं बात करूं तो इसके अंदर आपको मोमेटासोन देखने को मिल रहा है जो कि स्टेरॉइडल है। अब n face cream कौन लोग यूज़ करते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। तो जिन लोगों के झाइयाँ हैं, झाइयों की वजह से चेहरे में कालापन आ रहा है, ये क्रीम सिर्फ उन लोगों के लिए है। और जिन जो लोग चेहरे की खूबसूरती बढ़ाने के लिए इसका यूज़ करते हैं, तो मैं उनको बता दूं कि ये क्रीम क्या करेगी, आपके चेहरे को गोरा करने का तो काम करेगी, ये बात तो सही है, लेकिन जैसे जैसे आप इस क्रीम का यूज़ करते जाएंगे आपकी स्किन पतली हो जाएगी और इस क्रीम के आप आदी बन जाएंगे। जैसे एक शराबी दारू पीता है, अगर उसको ना मिले तो उसको दिक्कत होने लगती है, वैसे ही अगर आप अपने फेस पे ये क्रीम बाद में नहीं लगाएंगी तो आपका जो फेस है वो बहुत जल्दी काला पड़ने लगेगा। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये n face cream है, ठीक है, यूज़ होती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन यूज़ कब होती है तो मैंने आपको वो भी बता दिया। दोस्तों तीसरी जो हमारे पास यहाँ पे क्रीम या जेल बोल सकते हैं आप इसे, यह है दोस्तों clinsol gel, ठीक है। इसके अंदर आप देखेंगे तो पड़ा हुआ है दोस्तों जो है clindamycin phosphate and nicotinamide gel है ये, ठीक। ये बहुत ही अच्छा जेल है। बात करें इसके यूजेस के बारे में तो इसका किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं है, क्योंकि इसके अंदर आपको ना तो डेक्सामेथासोन ना तो बीटामेथासोन किसी भी प्रकार का स्टेरॉइड नहीं देखने को मिलता है। और ये जो क्लिंडामाइसिन है एक्ने पिंपल्स की समस्या को ठीक करती है, ठीक है। तो इसके यूजेस के बारे में बात करें तो जिन लोगों के चेहरे पर बहुत ज़्यादा एक्ने पिंपल्स कील मुहासों की समस्या हो रखी है, वो लोगों के लिए clinsol gel ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है, वो लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, जेनरिक है ये बेसिकली। बात करें तो नब्बे रुपये इसका एमआरपी है और ये जो जेल है बात करें तो पंद्रह ग्राम की पैकेजिंग में आता है। आप इसको मेडिकल स्टोर पे पचास साठ रुपए का खरीद सकते हैं, आसानी से मिल जाता है और आपके एक्ने पिंपल्स की समस्या में आपको जरूर आराम देगा, ठीक है। तो ये है clinsol gel जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अगली दोस्तों जो हमारे पास क्रीम आती है वो है aziderm 10%। इसके अंदर एजिलैक एसिड देखने को मिलता है। अब इस क्रीम की जो खासियत है मैं आपको बता दूं, ये बेसिकली पेटेंट है और महंगी भी आपको मिलती है।
इसके एमआरपी के बारे में बात करें दोस्तों तो ये तकरीबन आपको, आप लोग देख सकते हैं इसका जो एमआरपी है तीन सौ चौबीस रुपये है, ठीक है, जो कि एक महंगी क्रीम है और माइक्रो कंपनी इसको बनाती है। पंद्रह ग्राम की पैकेजिंग में आती है ये क्रीम। और इस क्रीम के बारे में बात करें तो भाई अगर आपके चेहरे पे डार्कनेस है, कालापन आ रखा है किसी कारणवश, कील मुहासों की समस्या बहुत ज़्यादा आपके हो रही है और कंट्रोल नहीं हो रही है, तो आप यूज़ कर सकते हैं aziderm 10% क्रीम, ठीक है। ये क्रीम आपके चेहरे की जो कालापन आ रखा है, कील मुहासों की समस्या है, उसको बहुत ही ईजिली से ठीक करने का काम करती है और इसका किसी प्रकार का नुकसान नहीं है क्योंकि इस, ये बेसिकली कोई भी प्रकार का स्टेरॉइड नहीं है। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये है aziderm 10% क्रीम, ठीक है। अगली जो दोस्तों जो है क्रीम आती है जो कि बहुत ही पॉपुलर क्रीम है, melamet cream. इसका नाम आपने जरूर सुना होगा। इसका फॉर्मूला आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोइन और मोमेटासोन देखने को मिल जाता है। अब ये जो मोमेटासोन है यही आपको नुकसान पहुंचाने का काम करता है, बाकी हाइड्रोक्विनोन और ट्रेटिनोइन का कोई नुकसान नहीं है। बात करें इसके यूज़ के बारे में तो जिन लोगों को मैं बता दूं जो है चेहरे पर उनके जो है बहुत ज़्यादा झाइयाँ हो गई हैं तो वहाँ पे आप उपयोग कर सकते हैं। ये आपके चेहरे की जो झाइयाँ हैं उसको कम करने का काम करेगी, ठीक है। एज अ ब्यूटी क्रीम आपको कभी भी इसका यूज़ नहीं करना है। और मैं आपको बता दूं, कई लोगों को क्या होता है कि चेहरे के निशान मिटाने होते हैं, तो वहाँ पर भी आप इसको कुछ दिन ट्राई कर सकते हैं। जैसे एक्ने पिंपल्स की समस्या निकलती है, उसके बाद में जो है चेहरे पर क्या होता है, निशान पड़ जाते हैं, ठीक है, तो उसको मिटाने का ये क्रीम काम करेगी, तो वहां पे आप यूज कर सकते हैं। As a beauty cream use नहीं करना है, अदरवाइज आपकी जो स्किन है वो पतली हो जाएगी और आपको एक्ने पिंपल्स की समस्या बहुत देखने को मिलेगी। बात करें तो ये क्रीम आपको पचास रुपए की बाई करनी है, जहां पे आप जाएं पचास रुपए की मिल जाती है, पचासी रुपए इसका एमआरपी है, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। अगली जो क्रीम है दोस्तों, बहुत ही अच्छी क्रीम है, igcon gold, ठीक है। ये जो igcon gold है दोस्तों, ये आपको कब यूज करनी है वो भी मैं आपको बताऊंगा। थोड़ी महंगी क्रीम है दोस्तों, एक जो है igcon ब्यूटी आती है, लेकिन ये igcon gold cream है। बात करें दोस्तों इस क्रीम के बारे में, 20 ग्राम की पैकेजिंग है ये इसकी और इसका एमआरपी एक सौ पैंसठ रुपये है, ठीक है। बात करें इसके फॉर्मूले के बारे में, इसमें बीटामेथासोन जो कि स्टेरॉइड है, clindamycin, vitamin E acetate and niacinamide देखने को मिलता है। एंटीबायोटिक भी इसके अंदर डाला गया है।
तो अगर आपके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा एक्ने पिंपल्स की समस्या हो रखी है और आप बहुत ज़्यादा बहुत सारे प्रोडक्ट ट्राई कर चुके हैं और नहीं आपके एक्ने पिंपल्स की समस्या जा रही है, तो वहाँ पर आप इसका यूज़ करेंगे, वो भी लिमिटेड, ठीक है। ये नहीं है कि भाई 2-3 महीने आप लगाते जा रहे हैं, ये चीज़ आपको याद रखनी है। स्टेरॉइड है लेकिन ये एक अच्छी क्रीम है, आप इसको एक बार ट्राई कर सकते हैं। लेकिन बात वही है कि बीटामेथासोन है, लंबे समय तक यूज़ नहीं करना है, वरना आपको इसकी आदत लग जाएगी, ठीक है। अब ये दोस्तों हमारे पास अगली जो क्रीम आती है वो है skinlite cream. ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर क्रीम है और सबसे बेस्ट ये क्रीम है झाइयों में। अगर आपके फेस की झाइयाँ नहीं जा रही हैं वहाँ पे आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बस इसका यूज़ यही है दोस्तों। इसके अलावा कई लोग क्या करते हैं, खूबसूरती यानी कि चेहरे की चमक बढ़ाने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं आपके चेहरे के लिए नुकसानदायक हो सकता है, आपको इसकी आदत लग सकती है। इसके अलावा बात करें कि दो सौ पैंसठ रुपये इसका एम आर पी है। थोड़ी सी बड़ी पैकेजिंग वाली है, इससे छोटी भी जो है मिल जाएगी आपको। ये 25 ग्राम की पैकेजिंग है। फॉर्मूला आप देखेंगे, मोमेटासोन स्टेरॉइड है, ट्रेटिनोइन है, हाइड्रोक्विनोन है, ठीक है। तो अगर आपके जो है झाइयाँ हैं वहाँ पे आप यूज़ करें, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद है। अगली जो क्रीम है दोस्तों वो है हमारे पास betnovate c cream. जो आप लोग देख सकते हैं, फॉर्मूला देखेंगे, बीटामेथासोन है एंड क्लियोक्विनॉल पड़ा हुआ है इसके अंदर। अब बात करें इसके फायदों के बारे में, तो कई लोग तो भाई इसका यूज एज अ ब्यूटी करते हैं, यानी कि चेहरे की चमक बढ़ाने के लिए। ऐसा आपको कभी भी नहीं करना है, आपका चेहरा और भी खराब हो सकता है, ठीक है। इसका जो यूज है कहीं ना कहीं अगर आपके चेहरे में बहुत ज़्यादा कालापन आ रखा है, ठीक है, और ब्यूटी क्रीम जो होती है जैसे फेयर एंड लवली उससे नहीं जा रहा है, तो आप कुछ दिनों तक इसको ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इसका यूज़ हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करना है, ठीक है, अदरवाइज आपको नुकसान हो सकता है। बात करें तो betnovate c cream है और इसका जो प्राइस है मैं आपको बता देता हूँ, सत्तर रुपये की इसके एमआरपी है, पैंसठ रुपये की मिल जाती है, ठीक है, सस्ती क्रीम है, तो आप लोग देख सकते हैं। अगली जो क्रीम आती है ब्यूटी क्रीम, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग यही यूज करें भाई, इसका किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं है, ठीक है, और आज तक किसी को नुकसान हुआ भी नहीं होगा। हाँ, उसको एलर्जी है इससे तो शायद नुकसान हुआ हो, और ये एक बहुत ही अच्छी ब्यूटी क्रीम है। अगर आप भाई ब्यूटी क्रीम ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छी है, आप यूज़ कर सकते हैं। कोशिश करें दोस्तों, मैं वीडियो के लास्ट में यही कहूँगा, कोशिश करें कि आप अगर किसी भी क्रीम के अंदर स्टेरॉइड देखते हैं, ठीक है, जैसे बीटामेथासोन हो गया, इसके अलावा मोमेटासोन हो गया, तो प्लीज़ उस क्रीम को हमेशा डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें, अपने आप से कभी भी यूज़ ना करें, अदरवाइज़ आपकी स्किन को नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो जो कि मैंने आपको बता दिया, टॉप टेन ऐसी क्रीम जिनका यूज़ लोग करते हैं और अनजाने में उनको नुकसान हो जाता है, उसके बाद डॉक्टर से इलाज करवाते हैं तब भी उन्हें आराम नहीं लगता, ठीक है।